नमस्कार, Currency Morning Podcast में आपका स्वागत है, आज 31 मार्च, कल के सेशन के अधर बात करें, कल एक आएक हमने देखा कि USD-INR में करीबन 7% की तेजी और USD-INR की तेजी के चलते चलते ही हमने ERO, GBP और JPY में भी तेजी मनते वे देखी, हमने देखा USD-INR में 7% की तेजी मुख्य करन थ इंट्रेशनल डॉलर इंडेक्स 93 का लेवर क्रॉस कर चुका है, जिस दंग से हमने स्टेटमेंट्स आते भी देखे हैं, यूए साइट से के जहां पर एकॉनमी को रोबोस्ट बताया जा रहा है, पोस्ट पेंडवी, और साथ में आज का दिन का फी पॉर्टेर जहां करीब जाता कि 73 का अगर लेवल बीच हो जाता है, तो कही ना कहीं प्राइज सी इदर 74-20 तक जा सकता है, बट इंपॉर्टन है अगला दो दिन, कल एन्वल क्लोजिंग के चलते करनसी मार्केट बंद रहेगा, 2nd अप्रेल को गूड फाइडे के चलते पूरा मार्केट बंद रहे और प्राइजस नीचे में 73-30 से 35 तक का भी लेवल दिखा सकता है, इरो जिबीप की बात करें तो इंटरेशनल मार्केट में हमने गिरावट आते वे देखिए और टोमेस्टिक मार्केट में यूसडी अर्ण में आज की जो गिरावट रहेगी, इसके चलते इरो जिबीप म लेवल रिगेंद करते वे देखा, आज की ओप्रिंग डाउन होगी, जो एक सो एक बीस के करीब होगी, और प्राइजस आज एक हंडेड़ एटी, हंडेड़ नाइटी के करीब जा सकता है, जीबीप आनर के अगर बात करें, जीबीप आनर की बात करें, तो कल हमने शॉट क लेटा देखें, तो दो साल के हाई पर पहुंच चुका है, और उक से भी अगर हम देखें, तो प्राइजस में एक सपोर्ट ब्रेटेन में जो वैक्सिल रोल आउट फिर से होई है, इसके देखते हुए मिला है, तो इन आल हम जाल सकते हैं कि आज का सेशन यूजड पर टि और डॉलर के थोड़ा प्रेशर आ सकता है, यूके से भी आज फाइनल जड़ीप के आकड़े आने हैं, साथ में रिवाइज बिजनस इंवेस्टमेंट है, ये भी स्टेबल आने के उमीद है, इरो जोन से भी काफी बड़ी डेटा पॉइंट है, जहां पर प्रिमरी सीपिय जागड़ा रहेगा, जहां पर थोड़ा सा इक नेगेटिविटी दिखा रहा है, चार्टी के लिए काफी बड़ी रैली के बाद, अल्मोस्ट सेविटी फॉर का लेवल हम चूँचुके थे, एक पुलबेक दिखा सकता है, जो सेविटी त्री पचास तक का लेवल हम जागडारी के लिए आप हमारा यूटूब से सस्काइब कर सकते हैं, इस चैनल में हम आप तक एक्विटी कमार्टी करणसी के अपडेट लाते रहेंगे, वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर जरूर कीचे, दाइब